प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। हम Class-6th subject history का चैप्टर पढ़ रहे हैं इन the earliest cities. आज हम पढ़ना पढ़ने जा रहे हैं। Besides there were men and women crafts person making all kinds of things either in their own homes और इन स्पेशल वर्कशॉप्स। बोलते हैं कि उसके इसके अलावा वहाँ पर क्या थे, और आदमी और औरत थे और बहुत सारे कारीगर थे जो अलग अलग किस्म की चीज़ें बनाते थे। या तो वो अपने घरों पे बनाते या उसके लिए अलग कोई वर्कशॉप या कोई अलग सी जगह होती थी जहाँ पर वो चीज़ें बनाते थे। Peoples were travelling to distant lands और रिटर्न विद रॉ मटेरियल्स। जो लोग थे वो अलग अलग जगहों पे जाते थे और वहाँ से वापस लौटते थे लौटते थे किसके साथ, वो कच्चे माल के साथ, एंड परहैप परहैप स्टोरीज और अलग अलग कहानियों के साथ। Many terracotta terracotta cotta toys have been found and children must have played with these. बहुत सारी टेराकोटा वहाँ पे खिलौने मिल गए मिले थे और और ये पाया ये ये पाया गया ये पाया गया होगा कि इनसे बच्चे क्या करते थे, खेलते थे। टेराकोटा टॉयज बच्चों, टेराकोटा एक किस्म की मिट्टी होती थी जिससे वो छोटे छोटे खिलौने बनाते थे। होता है make a list the people who lived in the city. एक आ, उन लोगों के एक लिस्ट बनाओ जो कि क्या रहते थे, सिटी में रहते थे। Were any of these people listed as living in village such as Mehrgarh. कोई ऐसा और ये पता लगाओ कि जो उनमें से लोग हैं, उस लिस्ट में जो लोग हैं वो उसी तरीके से रहते थे, उसी जो मेहरगढ़ में जो गांव था, जैसे जिस जो लोग उस गांव के रहने वाले लोग जिस तरीके से रहते थे, क्या जो उस जो उस लिस्ट में कोई लोग हैं वैसे रहते थे, ये आपको पता लगाना है। अगर आप बच्चों ये देखोगे ऊपर तो ये क्या है, top street in Mohenjodaro with a drain. ये वो एक ऊपर एक गली है मोहनजोदारो की जिसमें क्या है, ड्रेन है जो कि नालियाँ बनाई है। अबव ए वेल जो कि ये दूसरा क्या है, एक कुआं है। अगर ये दो इमेजेस देखोगे बच्चों, फार लेफ्ट जो ये वाली इमेज है, हड़प्पन सील, एक हड़प्पन सील है। The sign on the top of the seal are part of this part of a script. जो ये हड़प्पन सील है जिसपे ये आपको एक जानवर की शक्ल दिखेगी, ये एक सील है जो मोहर है, जो आजकल के ज़माने में सील जिसे मोहर बोलते हैं, ये उस हिसाब की सील है। उसके ऊपर जो लिखावट है ये उस समय की जो लिखावट थी उसके कुछ वर्ड्स है। This is the earliest form of writing known in the subcontinent. जो उस सब कंटिनेंट में सबसे पहले जो लिखावट या जो राइटिंग आई थी, ये सबसे पहली वाली राइटिंग है जो इस सील के ऊपर अगर आप बच्चों देखोगे तो ये है। Scholars have tried to read these signs but we still do not know exactly what they mean. जो स्कॉलर्स थे, जो इसके जो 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 इसके बारे में जानकारी रखते हैं, उन्होंने ट्राई की थी कि ये वर्ड्स है क्या, मगर उनको अभी तक इन वर्ड्स के बारे में समझ नहीं आया। अगर लेफ्ट में देखोगे, ये फार लेफ्ट था बच्चों, लेफ्ट में अगर देखोगे तो जो येलो येलो कलर के आपको ये छोटे छोटे जानवरों की शक्लें दिखाई दे रही है या जो ये बने हुए हैं, ये टेराकोटा टॉयज है बच्चों, जो हमने अभी पढ़ा था ऊपर। इनसे बच्चे क्या करते थे, खेलते थे।
अब है new crafts in the city, जो शहर थे उसमें नए नए क्राफ्ट्स जो चीज़ें थी, जो कलाकार, जो कलाकृतियाँ या जो जो कलाकार जो बनाते थे, वो कौन से क्राफ्ट्स है जो कारीगर जो चीज़ें बनाते थे। Look us let us look at some of the objects that were made and found in Harappan city. चलो हम कुछ ऐसी चीज़ों को देखते हैं जो कि हड़प्पन सिटीज़ में इस्तेमाल की गई थी और हड़प्पन सिटीज़ में ही मिली थी और बनाई गई थी। Most of the things that have been found by archaeologist are made of stone. बहुत सारी चीज़ें जो आर्कोलॉजिस्ट को मिली थी वो किन की बनी थी? पत्थर और shell and metal, stone, shell and metal including copper. और जो मेटल की चीज़ें बनी थी उसमें क्या क्या शामिल थे, क्या क्या इंक्लूड थे? कॉपर यानी कि तांबा, ब्रोंज, पीतल, गोल्ड, सोना एंड सिल्वर यानी कि चांदी। Copper and bronze were used to make tools, weapons, ornaments and vessels. जो कॉपर, जो चांदी और पीतल था, चांदी सॉरी बच्चों, चांदी नहीं, तांबा और जो पीतल था, उनसे क्या बनाए गए, उनसे क्या बनाए जाते थे? टूल्स, हथियार, वेपन्स भी हथियार को ही बोलते, टूल्स जो अलग अलग किस जो वो जो टूल्स होते हैं जो अलग अलग कामों में हमको काम आते हैं। वेपन्स हो गए हथियार, ऑर्नामेंट्स हो गए जेवरात, एंड वेसल्स हो गए बर्तन। Gold and silver were used to make ornament and vessels. और जो सोना और चांदी वो किस लिए यूज़ किया जाते थे? जेवरात बनाने में या बर्तन बनाने में। Perhaps the most striking finds are those of beads, weights and blades. और जो सबसे ज़्यादा जो सबसे ज़्यादा अच्छी जो उनको खोज हुई थी वहाँ पर वो क्या थी? बीड्स। अगर आप बच्चों नीचे देखोगे जो ये रेड कलर या पिंक कलर के दिख रहे हैं ये बीड्स होते हैं। वेट्स हो गए जो वज़न होते हैं, जैसे आजकल पेपर वेट हो गया, या जैसे अगर आप कभी दुकान पे जाते हो तो वो सब्जी तोलते जो साइड में वो वेट्स बोला जाता है। एंड ब्लेड्स, और ये जो अगर येलो कलर के दिखेंगे बच्चों ये क्या होंगे? ब्लेड्स हो गए। अब बच्चों लेफ्ट साइड पे देखोगे टॉप पे क्या है? स्टोन वेट्स है, ये पत्थर के बने गए वेट्स है। Notice how carefully and precisely these weights are shaped. देखो कितने शानदार तरीके से इन वेट्स को बनाया गया है। These were made of chert, a kind of stone. ये किससे बनाए गए? चेरेट जो एक किस्म का पत्थर है। These were probably used to weigh precious stones और मेटल्स। ये किस लिए इस्तेमाल की गई थी? ताकि इनसे जो कीमती पत्थर या धातु होते थे उनका वजन किया जाता है। अगर राइट साइड पे देखोगे तो ये बीड्स है। Many of these were made out of carnelian, a beautiful red stone. ये किसकी बनाई गई है? कैर्निलियन है, एक पत्थर का, एक ब्यूट, एक पत्थर है, एक किस्म का पत्थर है, लाल कलर का पत्थर होता है बच्चों ये। The stone was cut, shaped, polished and finally a hole was bored through the center so that a string could be passed through it. ये जो जो स्टोन को इसको काटा गया है और उसको शेप दी गई है, एक आकार दिया गया है और उसको पॉलिश की गई है और फाइनली इसमें से क्या किया जाता है, इसमें से एक छेद किया जाता है, जिस छेद में से क्या करा सकते हैं, हम धागे को आर पार कर सकते हैं। फार राइट, अगर आप राइट देखोगे स्टोन ब्लेड्स है, तो क्या है बच्चों, ये ब्लेड्स बनाए गए हैं जो उस समय जो पत्थर के ब्लेड्स बनाए जाते थे किसी चीज़ को काटने के लिए, तो वो क्या है, स्टोन ब्लेड्स है। अगर आप बॉटम में देखोगे एम्ब्रॉयड क्लोथ, ये क्या है, एक नीचे अगर देखोगे बच्चों जिस जो आपको एक स्टैचू मूर्ति दिखाई दे रही है, स्टोन एम्ब्रॉयडर्ड क्लोथ, इसके ऊपर जो पत, जो कपड़ा है उस पर क्या की गई, नक्काशी की गई है। Stone statue of an important man found from Mohenjodaro showing him wearing an embroidered garments. ये एक पत्थर की एक मूर्ति की या तो एक स्टोन स्टैचू जो मूर्ति होती है वो वहाँ से मिली थी इनको मोहनजोदारो से। इसके ऊपर क्या लिखा है, इसने जो गारमेंट जो कपड़े पहने थे उनको क्या किया गया था, नक्काशी की गई थी, एम्ब्रॉयडर्ड गारमेंट्स इसने लगाए थे। The Harappans also made seals out of stone. जो हरप्पन्स थे वो जो अपनी मोहरें बनाते थे, वो जो उनकी जो मोहरें थी वो किससे बनाते थे, पत्थर से बना देते थे। These are generally rectangular, ये किस शेप में होती थी, रेक्टेंगुलर। जैसे बच्चों ऊपर हमने देखा है उसी तरीके से ये रेक्टेंगुलर शेप में है। See illustration on page 27, जैसे कि ऊपर जो पेज 27 पर दिखाया गया है वहाँ पर देखिए। And usually have a animal carved on them, और अक्सर उन पर एक जानवर की शक्ल कार्व बनाई गई होती थी। The Harappans also made pots with beautiful black design such as the one shown on page six. अगर आप बच्चों पेज सिक्स पे देखोगे तो उन्होंने हरप्पन से क्या बनाते थे, वो मिट्टी के बर्तन भी बनाते जिनके ऊपर खूबसूरत काले कलर की डिज़ाइन की गई होती थी, जो कि पेज नंबर कहाँ पर है बच्चों, सिक्स पर है। अगर आप बच्चों देखोगे तो ये पेज नंबर सिक्स है। ये जो ये ऊपर जो पॉट या बर्तन बनाया गया है इसके ऊपर जो डिज़ाइन है ब्लैक कलर की डिज़ाइन, तो इसके बारे में वो बात कर रहे थे। तो thank you बच्चों, आज क्लास में इतना ही पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास में आगे के चैप्टर पढ़ेंगे। Thank you.